नमस्कार आप देख रहे हैं के मास न्यूज हर समय आपके साथ मैं हूं ग्यानुत कुमार मौरिया हमारी लेटिस्ट न्यूज को देखने के लिए डाउनलोड करें के मास न्यूज है या टाइप करें www.kmasnew.com नमस्कार आप देख रहे हैं के मास न्यूज दिंदर की बड़ी ख़बरों में आपका श्रागता है खबर अमबेटकर नगल जलारपूर से हैं पतादयापको अपनी ही जमिन पर कबजा पाने के लिए तहसील किया चकल लगाकर ठक चुका फरियादी नहीं हो रही सुनवाई यहाँ बता दे आपको तहसील समाधान दिवत पर जलारपूर में आये एक फरियादी की फरियाद पर उपजीला दिकारी भरतला सरोज का तेवर काफी सक्त दिखा उन्होंने राजसर निरिछक को निर्देश किया कि टीम बना कर हलहाल में पट्टेदार को उसकी जमिन पर क दिखारी लालपूत राजमन का एक भुखंड पर पट्टा आवंटित हुआ था फरियादी के मुताबिक उसकी जमिन पर विपच्छीगर आवेध कबजा करने की मनसा पाल रखे हैं जिसके चलते उसका राना दुभर हो गया है और उसकी जमिन उसके हाँ से निकल जाएगी पिडित की फरियाद पर SDM जलालपूर भरतला सरोज ने राजयोसर निरिच्छक को पुलिस टीम के साथ मौके पर जाकर कबजा दिलाने है तू निर्देश दिये आईए दिखाते हैं आपको जहर बोड़ क्या नाम है आपका यारिलाल पिता जी का नाम स्रीरामनार गाउं हतेफुर बड़ा गाउं अब बताएए क्या समस्या है आपकी जमीनी समस्या है कोई आपकी क्या है समस्या जरा बताने जो आपकी जमीन है यह आपकी खतवनी की जमीन है या कैसी जमीन है वो में पट्टा है पट्टा मिला था आपको इसका मलब आपकी वो जो भूम है संक्मरी हो गई होगी अब पट्टा तो रहा होगा नहीं उस पर नहीं संक्रूरी है तो विपक्षी गान लोग कौन-कौन है जो कब जा कर रहे हैं उसमें राज बहादुर यादो है बाबु राम यादो अरी राम यादो इस लोग है जब आपने अप्लिकेशन दिया तो इसमें आप लेखपाल से मिले थे लेखपाल से मिले थे लेखपाल ने क्या कहा लेखपाल ने कहा कि तुम वहां पर कभजा कर पाऊगे तो उन्होंने भी कहने लगे चमार साले वहां कभजा कर पाऊगे इस तरीके से लेखपाल कौन है आ पत्ता खारिज करवा देंगे वहां से. पत्ता खारिज कर देंगे वहां से.